हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले ओडीआई वर्ल्ड कप के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच कल सुबह सिक्स थर्टी ए एम को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है Seddon Park Hamilton. Important match है न्यूजीलैंड के लिए और भी इंपॉर्टेंट है। साउथ अफ्रीका ने अब तक बहुत अच्छा किया है। ये मैच एक्चुअली न्यूजीलैंड को जीतना चाहिए है, ये इंडिया के लिए एक्चुअली अच्छा रहेगा। तो देखते हैं क्या ही होता है। आगे बढ़ने से पहले सिंपल है, Telegram चैनल से ज्वाइन होना और Telegram चैनल पे जाने के बाद पिछले सारे मैचेस के रिजल्ट चेक कर लो। World cup, womens world cup हमारे लिए अब तक बहुत अच्छा रहा है। जितने भी टेस्ट मैचेस चल रहे हैं सबके सब सब में हमने अच्छा किया हुआ है। आपको रिजल्ट्स मिल जाएंगे Telegram चैनल पे, जाके चेकआउट करो। Telegram चैनल की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। आपको रिजल्ट्स अच्छे लगे तो आप लोग Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर सकते हो। गाइस पिच रिपोर्ट की बात करें तो अब तक यहाँ पे चार मैचेस हो चुके हैं और एक अच्छी बैटिंग विकेट देखने को मिली है चारों मैचेस में। ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पे 300 प्लस बनाए थे, इंग्लैंड ने भी ऑलमोस्ट 300 बना दिए थे, न्यूजीलैंड ने यहाँ पे 260 बनाए थे, फिर इंडिया ने यहाँ पे 317 बना दिए थे, बांग्लादेश ने यहाँ पे 234 बनाए थे। तो यहाँ पे ठीक ठाक रन बनते हुए दिखे हैं। पेसर्स प्लस स्पिनर्स दोनों को विकेट्स मिलती हुई भी दिखी है। तो एक बैलेंस विकेट देखने को मिली है जहाँ पे स्लाइटली एक्स्ट्रा एडवांटेज आपको बैटर्स को ही मिला है। साउथ अफ्रीका से स्टार्ट करते हैं। तीन मैचेस हो चुके हैं, तीनों के तीनों मैचेस ये लोग जीत चुके हैं। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही है और मोस्ट लाइकली यही प्लेइंग इलेवन रहेगी। हुआ कि अब तक तो लिजेल ली दो मैचेस खेले, दोनों मैचेस में फ्लॉप रही है। लॉरा वॉल्फर्ट इनकी मेन कंसिस्टेंट बैटर रही है, 41, 75 और 77 रन। तज़मीन ब्रिट्स ने पिछले मैच पे 23 की पारी खेली थी। सुने लूस भी अच्छी रही है, 25, 42, सॉरी 62 एंड 36 रन। तो एज अ कैप्टन इन्होंने भी अच्छा किया है। मिगनन डुप्रीज ये भी टोटल आउट ऑफ फॉर्म रही, इनके रन नहीं बने। मरीजन कैप्टन ने अच्छी पारियां खेली है, 42 then 32, तो एक इंपॉर्टेंट पीक रहेगी। क्लॉय ट्रॉइन का भी फॉर्म ठीक रहा है, 39, 31 और 15 की तीन अच्छी ठीक ठाक पारियां खेली है। त्रिशा शेट्टी ने एक 31 की पारी खेली थी सेकंड लास्ट मैच में 26 बॉल में, ये विकेट कीपर बैटर है और थोड़ी बहुत आपको रन दे सकती है। बॉलिंग में आपको मिलेगी शबनीम इस्माइल, अच्छी बॉलिंग देखने को मिली। तीन मैच में अब तक चार विकेट्स निकाल चुकी है, इनकी मेन पेसर है। मरीजन कैप पिछले मैच में पांच विकेट्स ले गई थी, टोटल आठ विकेट्स निकाल चुकी है तीन ही मैचेस में। तो ये दोनों न्यू बॉल के साथ स्टार्ट करती है और बहुत अच्छा बॉलिंग करती है। और फिर वन चेंज फर्स्ट चेंज आती है आयाबोंगा खाका, इनकी बॉलिंग भी बहुत अच्छी देखने को मिली। तीन मैच में ये भी सात विकेट्स निकाल चुकी है और इनका रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है। क्लाइट रॉयन है, तीन मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला बट रेगुलरली बॉलिंग कर रही है। मसाबड़ा क्लास है, इन्होंने भी बहुत इंप्रेस किया है। तीन मैच में ये भी पांच विकेट्स निकाल चुकी है। सुनील उसको भी कोई विकेट नहीं मिला है तीनों मैचेस में। तो अब तक सारे के सारे विकेट साउथ अफ्रीका की ओर से पेसर्स ने ही निकाले हैं, एक भी विकेट अब तक स्पिनर को मिला नहीं, because ये टीम ना हेवीली पेसर्स पे रिलाई करती है, स्पिनर्स पे नहीं। हाँ, इनके पास ठीक ठाक स्पिनर्स है बट ये मोस्टली पेसर्स पे रिलाई करेंगी और इनके पेसर्स ने अच्छा किया भी है।
गाइस न्यूजीलैंड की बात करते तो चार में से ये लोग दो मैचेस जीते हैं, दो मैचेस हारे हैं। ये मैच देखो, मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि अगर इस मैच को न्यूजीलैंड जीतेगी तो इंडिया के लिए ठीक रहेगा, बट अगर ये मैच न्यूजीलैंड हार भी जाती है ना तो फिर भी इंडिया के लिए ठीक ही रहेगा, बिकॉज अगर न्यूजीलैंड इस मैच को हार जाएगी तो फिर न्यूजीलैंड पाँच में से दो ही जीत पाएगी और और दो मैचेस फिर न्यूजीलैंड के बचेंगे। इंडिया भी अभी चार में से दो जीती है, दो हारी है और अगला मैच इंडिया का ऑस्ट्रेलिया के सामने है, तो वो एक बहुत ज़्यादा टफ मैच रहेगा। उसका साउथ अफ्रीका के सामने एक मैच है, फिर बांग्लादेश के सामने मैच है। तो अगले तीन में से दो मैचेस अगर इंडिया जीत जाए तो फिर इजीली प्ले ऑफ्स में क्वालिफाई हो जाएगी और इस मैच को न्यूजीलैंड हारती है तो और वो भी बेटर रहेगा इंडिया के लिए। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहती है पिछले कुछ मैचेस में, यही मेरे हिसाब से रहेगी मोस्ट लाइकली और कोई चेंज नहीं होगा। सुजी बेट्स एक मैच में रन बने थे, 79 बने थे 68 बॉल में, बाकी तीन इनिंग्स में रन नहीं बने। सोफी डिवाइन ठीक लगी है, 108 और 35 की दो ठीक ठाक पारियां है, एक बड़ी पारी भी आई थी ऑब्वियसली, बाकी दो इनिंग्स में ज़्यादा रन नहीं बने। अमिलिया केर इंपॉर्टेंट प्लेयर है टीम की, 47 और 50 की दो ठीक ठाक पारी है, बाकी दो मैचेस में ज़्यादा रन नहीं बने। एम एस हैदरवेट फॉर्म अच्छा दिखाया है, 31, 75, 44 कंसिस्टेंटली रन बने हैं। मैडी ग्रीन का फॉर्म भी ठीक है बट अब तक कन्वर्ट नहीं कर पाई। कैटी मार्टिन ने अच्छा फॉर्म दिखाया, 44 प्लस 41 की दो अच्छी पारियाँ खेली है। फ्रांसिस मकाई बैटिंग कर लेती है, हेली जेंसन बैटिंग कर लेती है, जेस केयर बैटिंग कर लेती है, इवन ली तहू भी बैटिंग कर लेती है, तो इनके सारे बॉलर्स ना बैटिंग कर लेते हैं। बॉलिंग सेक्शन में ली तहू क्या बॉलिंग रही है मेरे भाई, पिछले चार मैचेस में इन्होंने नाइन विकेट्स निकाले हैं, कंसिस्टेंटली अच्छी बॉलिंग कर रही है। जेस केयर इनको चार मैच में मिली है तीन विकेट्स, बट ये बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेती है। हाना रोवे को तीन मैच में मिली है तीन विकेट्स। सोफी डिवाइन की बात करें तो इनको अब तक एक भी विकेट नहीं मिला, इन्होंने पहले मैच में ही बॉलिंग करी थी, उसके बाद कोई बॉलिंग नहीं करी। अमिलिया केर इनको मिली है चार मैच में पाँच विकेट्स, इनकी मेन लेग ब्रेक स्पिनर है। हेली जेंसन इनको तीन तीन मैच में मिली है चार विकेट्स, इन्होंने भी ठीक ठाक बॉलिंग करी है। फ्रांसिस मका इनकी ऑफ ब्रेक स्पिनर है, तीन मैच में ये तीन विकेट्स निकाल चुकी है, पर मैच एक विकेट। एम एस सदरवेट को सेकंड मैच में मिली थी तीन विकेट्स और बाकी तीन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग नहीं करी। अगर स्पिनर्स के लिए एक्स्ट्रा हेल्प होगा तो एम एस सदरवेट बॉलिंग करेगी, अदरवाइज बॉलिंग नहीं करेगी। फ्रान जोनास पहला मैच खेला थी, उसके बाद अगले तीनों मैचेस में फ्रान जोनास खेली नहीं और मेरे हिसाब से इस मैच में भी शायद से नहीं खेलेगी। अब देखो इनकी ओर से जेस केर, ली तहूर, अमेलिया केर, ये ऐसे तीन बॉलर्स है जो मोस्ट लाइकली अपने दस ओवर कंप्लीट कर सकती है। बाकी के फिर हाना रोवे हो जाए, हेली जेंसन, फ्रांसिस मकाई, ये सारे मिलके आपको बाकी के बीस ओवर्स डालते हुए दिखनी चाहिए, ठीक है। ये थोड़ा सा देख के चलोगे। अब हेड टू हेड स्टैट्स देख लेते हैं। दोनों टीम्स के बीच में जब न्यूजीलैंड में मैचेस हुए हैं ना, 2020 में ही हुए थे तीन मैचेस, तीनों के तीनों मैचेस साउथ अफ्रीका जीती थी न्यूजीलैंड में आके, ठीक है। अब न्यूजीलैंड की ओर से उन तीन मैचेस में देखोगे तो सुजी बेट्स ने फोर्टी सेवन के एवरेज से रन बनाए थे, ठीक है। सोफी डिवाइन का सिर्फ ट्वेंटी का एवरेज था, कैटी मार्टिन का ट्वेंटी टू का ही था, हेली जेंसन का ट्वेल्व का एवरेज था, अमेलिया केर का सिर्फ छः का एवरेज था और मैडी ग्रीन ने सिर्फ दो मैच में सात रन बनाए थे, ठीक है। विकेट्स में आपको जेस केयर मिलेगी दो मैच में दो विकेट, सोफी डिवाइन तीन मैच में दो विकेट, अमेलिया केर तीन मैच में एक विकेट, हेली जेंसन तीन मैच में एक विकेट, रोजमेरी मेयर को दो मैच में कोई विकेट नहीं मिला था। साउथ अफ्रीका की ओर से देखोगे तो लिजेल ली वो 52 के एवरेज से उन्होंने रन बनाए थे, जिसमें एक 99 की इनिंग थी। लॉरा वाल्फाट ने 58 की इनिंग एवरेज से रन बनाए थे, जिसमें 91 की एक पारी थी। मैग्नन डुप्रिस थ्री मैच में 78 बनाए थे। सुनेल उसने थ्री मैचेस में 33 के एवरेज से 67 रन बनाए थे और मरिजन कैप ने सिर्फ एक ही मैच में बैटिंग करी थी जिसमें 16 रन बनाए थे, वो भी नोट आउट रही थी। अब बॉलिंग में सुनील लूस, इन्होंने छः विकेट निकाली थी और ये जो छः विकेट है ना एक ही मैच में निकाली थी और इसी वेन्यू पे हैमिल्टन में ही निकाली थी, तो थर्ड मैच था इस वेन्यू पे उस सीरीज का। देख के चलोगे। आया भंगा खाका तीन मैच में पाँच विकेट्स, मरिजन कैप तीन मैच में पाँच विकेट्स, मसाबाटा क्लास इवन तीन मैच में चार विकेट, शबनम इस्माइल तीन में तीन और क्लाइट रॉयन को तीन मैच में मिली थी एक विकेट्स, ठीक है। तो ऑब्वियसली साउथ अफ्रीका ने कंप्लीट डोमिनेट किया था उस सीरीज में, बट फिर भी हल्के में मत लेना, न्यूजीलैंड भी एक अच्छी टीम है जरूर। और ओवरऑल जो स्टैट्स देखोगे ना 2005 से लेके अब तक, फिर ग्राउंड कोई भी हो, कंट्री कोई भी हो, न्यूजीलैंड ने ज़्यादा मैचेस जीते हैं कंपेयर टू साउथ अफ्रीका, तो हल्के में मत लेना न्यूजीलैंड को। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, ये भी एक इंटरेस्टिंग मैच रहेगा, कुछ ऐसे पिक्स रहेंगे जो आपके लिए गेम चेंजिंग पिक बन सकते हैं, ठीक है। अब देखो विकेट कीपर सेक्शन में कैटी मार्टिन है, त्रिशा शेट्टी, आप लोग कोई भी ले सकते हो। कल भी यही था कि कुछ लोग एमी जोन्स को लेके आए थे, कुछ लोग रिचा घोष के साथ आए थे, हम लोग रिचा घोष के साथ गए और उन्होंने कैटी एमी जोन्स से ज़्यादा पॉइंट्स दिए थे, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग डिसीजन बन जाता है, ठीक है। कैटी मार्टिन के साथ जाना बनता है because compare to Trisha Shetty थोड़ी सी ऊपर बैटिंग भी करती है और बैटिंग मिल भी सकती है, तो मैं कैटी मार्टिन को प्रेफर कर रहा हूँ ओवर त्रिशा शेट्टी, आप लोग त्रिशा शेट्टी को भी ले सकते हो। चलते बैटिंग सेक्शन में एम एस सदरवेट, लॉरा वॉल्फर्ट दोनों ने कंसिस्टेंटली रन बनाए हैं, तो दोनों को हम लोग टीम में जरूर प्रेफर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सुजी बेट से ओपन करती है, सेकंड ला सेकंड मैच में रन बने थे, बाकी तीन मैचेस में इनके रन बने नहीं है, ये नोट करके चलना। लिजेली दो मैचेस खेली, दोनों मैचेस में इनके रन नहीं बने हैं। मिगनन डुप्रिस के रन नहीं बने हैं। मैडी ग्रीन वैसे भी थोड़ा नीचे बैटिंग करती है, तजमिन ब्रिट्स वन डाउन जरूर आती है बट ये भी कंसिस्टेंट नहीं है और कोई खेलने नहीं वाला। तब थर्ड बैटर ना जिसे चाहो उसे अपनी टीम में रख सकते हो। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में मरिजन कैप, अमेलिया केर, ये दोनों ऑब्वियस चॉइस बनती है बिकॉज दोनों बॉलिंग कर रही है, दोनों बैटिंग कर लेते हैं और दोनों ने कंसिस्टेंटली परफॉर्म भी किया हुआ है, ठीक है। ली तहू विथ बॉलिंग इन्होंने बहुत इंप्रेस किया है, नाइन विकेट्स चार मैचेस में निकाल चुकी है, पर मैच तीन विकेट्स इन्होंने तीन मैचेस में निकाले हैं, तो इनको लेना बनता है, ठीक है। और ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं और ठीक ठाक इनको ना प्रमोट किया जाता है पिंच हिटिंग के लिए, तो इनको मैं जरूर प्रेफर करूँगा। उसके बाद सोफी डिवाइन और सुनेलुस दोनों में से आप कोई एक ही ले पाओगे। सोफी डिवाइन को लेते हो तो थोड़ा क्रेडिट का इशू आएगा जो आपको बैटिंग सेक्शन में फिर मैनेज करना पड़ेगा। सुनील उसको ले लेते हो तो फिर आपको क्रेडिट्स के इशूज़ नहीं आने वाले, बट अब इन दोनों में से कोई एक ही ले पाओगे बिकॉज आप यहाँ पे चार ही ऑलराउंडर्स के साथ जा सकते हो, ठीक है। ये आपका कॉल है। अभी कैसे ले सकते हो, किसको ले सकते हो, देखो सोफी डिवाइन ओपन करती है, बॉलिंग नहीं कर रही है, पहले मैच में इन्होंने छः ओवर डाले थे, अगले तीन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग नहीं करी है, ये फर्स्ट पॉइंट। बॉलिंग करती है याद रखना, ये कभी भी आके चार पाँच ओवर्स बॉलिंग करके जा सकती है, एक आध विकेट लेके चली जा सकती है, वो अलग बात है, बट अब तक पिछले तीन मैच में बॉलिंग नहीं करी है। एज ए ओपनर एक हंड्रेड लगा चुकी है, फॉर्म इनका अच्छा रहा है पिछले कुछ समय में, अगर चलेगी तो लंबा चलेगी और अच्छे खासे रन बना सकते हैं। हेड टू हेड स्टैट्स उतने इंप्रेसिव नहीं है। सुनील उसका क्या है, ये कंसिस्टेंट रही है, बहुत रन नहीं बनाए बट कंसिस्टेंटली हर मैच में इन्होंने आपको पॉइंट्स दिए हैं, ठीक है, ये नोट करके चलना। और हर मैच पे बॉलिंग भी करी है। हाँ वो अलग बात है कि अब तक इनको कोई विकेट नहीं मिला है, बट कभी भी विकेट मिल सकता है। दोनों में कंपेयर करें तो सुनील उसको लेना थोड़ा बेटर है बिकॉज आपके क्रेडिट्स मैनेज हो जाते हैं।
और आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग ये दोनों रेगुलरली दे रही है, ठीक है। क्लॉय ट्रॉयन को ग्रैंड लीग में रोटेट करना because उन्होंने बॉलिंग ठीक करी है बट विकेट नहीं मिली, बैटिंग भी इनकी ठीक ठाक रही है। अब चलते बॉलिंग सेक्शन में। आया भोंगा खाका ऑब्वियस पीक बनती है, इनके बिना मैं जाने नहीं वाला। मैं जेस केयर को भी अपनी टीम में अभी के लिए रख रहा हूँ because ये भी अच्छी बॉलर है और जब चाहे तीन चार विकेटें लेके जा सकती है, इनमें वो एबिलिटी है और पिछले कुछ समय में इन्होंने करके दिखाया भी। अब तक उतना अच्छा वर्ल्ड कप इनका रहा नहीं है बट ये अच्छा कर सकती है किसी भी मैच में, तो मैं इनको प्रेफर कर रहा हूँ। फिर उसके बाद मसाबाडा क्लास और शबनिम इस्माइल, दोनों में से कोई आप एक ले सकते हो, दोनों को भी रख सकते हो, ये आपका कॉल रहेगा। मैं शबनिम इस्माइल के साथ जा रहा हूँ because अच्छे पेस से बॉलिंग करती है, ऑलमोस्ट 120 पे ये बॉलिंग करती है और 120 मतलब वुमेंस क्रिकेट में 150 आप मान के चल सकते हो, इतनी बढ़िया ये बॉलिंग करती है, न्यू बॉल के साथ भी डालती है। तो वही इशू है कि मैं मतलब इसी वजह से मैं शबनिम इस्माइल को प्रेफर कर रहा हूँ ओवर मसाबाडा क्लास। मसाबाडा क्लास ने बेटर परफॉर्म किया अब तक शबनिम इस्माइल से, बट हाँ मैं शबनिम इस्माइल के साथ जाऊँगा, मैं एक्सपीरियंस के साथ जाऊँगा। हेली जेनसेन, अब इनका भी पिछला कुछ समय अच्छा रहा है, विद बॉल इन्होंने विकेट्स निकाली है। फ्रांसिस मकाई बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देती थी, इन्होंने तीन मैच में तीन विकेट्स निकाली है। हाना रोए ने भी बॉलिंग ठीक ठाक करी है, ठीक है। उसके बाद मुझे नहीं लगता यहाँ से कोई और खेलने वाला है, ठीक है। अब हमें लेने हैं दो प्लेयर्स, एक लेना है हमें बैटिंग सेक्शन में सबसे पहले। अगर आप यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में सोफी डिवाइन लेते हो ना तो आपके पास 8.5 क्रेडिट बचते, फिर आप लोग बैटिंग सेक्शन में सुजी बेट्स, लीजर ली, मिगनन डुप्रीज नहीं ले पाओगे। फिर आपको मैडी ग्रीन जो नंबर पाँच नंबर छः पे आएगी, या फिर तजमिन ब्रिट्स जो वन डाउन आएगी, इनको लेना पड़ेगा टू मैनेज क्रेडिट्स, ठीक है। आपको यही करना पड़ेगा अगर आप सोफी डिवाइन को लेते हो। या तो फिर क्या करेगी पब्लिक ने क्या किया, शबनिम इस्माइल के जगह मसाबाडा क्लास लिया, नाइन क्रेडिट्स नाइन पॉइंट्स बचते, नाइन क्रेडिट्स बचते और लिजल ली को ले लिया है। कुछ पब्लिक ये भी कर सकती है, आप ये भी कर सकते हो अगर आप चाह करना चाहो तो, ठीक है। बट मैं ये नहीं करूँगा, मसाबाडा क्लास को शबनिम मसाबाडा क्लास ड्रॉप करके शबनिम इस्माइल ले लेते हैं और यहाँ पे सोफी डिवाइन को ड्रॉप करके अगर आप तो सुने लूस को ले लेते हो ना तो फिर आपके क्रेडिट्स मैनेज हो जाएंगे। फिर आप सुजी बेट्स भी ले सकते हो, आप लीजल ली भी ले सकते हो, आप कोई भी ले सकते हो। वैसे दोनों के रन वैसे बने हैं नहीं अब तक, तो मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हूँ किसके साथ जाऊँ, ठीक है। सुजी बेट्स के सामने शबनिम इस्माइल और मरीजन कैप रहेगी विथ न्यू बॉल जो इनको परेशान कर सकती है। लीजल ली के सामने रहेगी जेस केयर, ठीक है। तो मैं अभी के लिए लीजल ली को प्रेफर कर रहा हूँ because Shabnim Ismail और मसाब सॉरी मरीजन कैप ये जो थोड़ी सी ज़्यादा डेडली बॉलर साबित हो जाती है न्यू बॉल के साथ, जो सुजी बेट्स को परेशान करेगी। लिजल ली अगर सेट हो जाए तो फिर लंबा खेल सकते हो। तो मैंने अभी के लिए लिजल ली को प्रेफर किया, बट मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि लिजल ली लूँ या फिर मैं सुजी बेट्स के साथ जाऊँ। इवन सोफी डिवाइन को ड्रॉप करने का रिस्क जो हम लोगों ने पिछले मैच में भी लिया था, इस मैच में भी ले रहे हैं। अगर काम कर गया तो बहुत अच्छी बात है, बाकी अगर आप चाहो सोफी डिवाइन को लेना तो मैंने आपको बता दिया कि आप किस तरीके से ले सकते हो। अब देखो कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात कर लेते हैं, तो मरीजन कैप, अमेलिया केर, ये दोनों डिफॉल्ट चॉइस बन जाती है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। आप लोग मरीजन कैप को कैप्टनसी, अमेलिया केर को वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो, या फिर अमेलिया केर को कैप्टनसी और मरीजन कैप को आप लोग वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। आप ये चेंज कर सकते हो। अभी के लिए मैं मरीजन क्या सॉरी अमेलिया केर को मेरी कैप्टनसी और कैप को मेरी वाइस कैप्टन से दे रहा हूँ, ठीक है। ये हो गए मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन, आप चाहो रिवर्स कर सकते हो। ग्रैंड लीग में आया दूंगा खाका को ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो, ली तहू ने कंसिस्टेंटली विकेट्स निकाली, आप ये कर सकते हो। सोपी डिवाइन को ग्रैंड लीग में कैप्टन करना, उनको जरूर टाइप करना। सुजी बेट्स को अपने ग्रैंड लीग की टीम से रोटेट करना और मसाबड़ा क्लास को अपने ग्रैंड लीग की टीम से रोटेट करना। हेली जेंसन हो गई या फिर रोवे हो गई, इनको रोटेट करके चल सकते हो जिनका सिलेक्शन बहुत कम है। Final Updates आपको Telegram चैनल पे सुबह छः बजे मिलेंगे, तो Telegram चैनल से ज्वाइन होना बिल्कुल मत भूलना। और ऐसे एप्लीकेशन पे जहाँ पे आप लोग एक बैटर के साथ भी कंटिन्यू कर सकते हो ना, वहाँ पे आप लिजल ली को ड्रॉप करके किसे ले सकते हो, सो, सोपी डिवाइन को। डायरेक्टली लिजल ली को ड्रॉप करके सो, सोपी डिवाइन ले लेना, बाकी कोई चेंज करने की आपको ज़रूरत है नहीं। आप समझ गए होंगे मैं इसके किस एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ। Final Updates के लिए Telegram चैनल से ज्वाइन होना, Telegram चैनल की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिलेगी और Final Updates बहुत ज़्यादा मैटर कर जाएंगे। Thank you so much guys for watching.